आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसा पावरफुल वीडियो शेयर कर रही हूँ जिसका डिमांड मेरे चैनल पर बहुत दिन से था। हेलो फ्रेंड, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? इसको आप सीरम बोलिए, हेयर पैक बोलिए, टॉनिक बोलिए, आपके हेयर पे हर तरह से काम करेगा। आपका हेयर रूखा हो गया है, बेजान हो गया है, हल्का हो गया है, हेयर फॉल हो रहा है, आपके हेयर में नई जान लेकर आएगा। इस टॉनिक को मैं कैसे बनाई हूँ, किस तरीके से तैयार की हूँ, तो चलिए आप लोग वीडियो देख लीजिए। इस हेयर टॉनिक को बनाने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी मेथी की, जिसका हम लोग किचन में यूज करते हैं तड़का में, वही मेथी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक मिक्सी का जार लेना है। मिक्सी के जार में आपको जितना लगे कि मतलब आपका हेयर पैक कितना में बन पाएगा उतना आपको ले लेना है। मैं यहाँ पे चार पांच चम्मच ले ली हूँ। उसके बाद इसका पाउडर बना लेना है। मेथी का पाउडर बन गया है और आप लोग देख सकते हैं कि कितना बारीक पाउडर बना है। आपको एक बाउल ले लेना है, ऊपर से छन्नी रख देना है, ठीक है। जिस प्रोसेस से मैं इस टॉनिक को बना रही हूँ आप लोग देखिए और उसी तरीके से आपको बनाना है। छन्नी की सहायता से इसे छान लेना है। छानना क्यों जरूरी है कि जो मोटा वाला भाग है ऊपर, जो मेथी का छिलका होता है ऊपर निकल जाएगा और जो मेथी के अंदर का पाउडर होता है उसी में सारा गुण होता है, तो इसलिए छानना जरूरी है ताकि आपको बारीक पाउडर मिल जाए और जो मोटा वाला भाग है वो ऊपर हो जाए। मैं यहाँ पे छन्नी से छान ले रही हूँ। आप जिस तरीके से आपको आसान लगे उस तरीके से आप इसे छान लीजिए। आप इसका पाउडर भी बना करके रख सकते हैं। पाउडर बना कर रख देंगे, जब आपको यूज करना होगा तो आप यूज कर सकते हैं। अगर आपका हेयर फॉल बहुत ज्यादा हो रहा है तो हेयर फॉल को स्टॉप कर देगा। आपका हेयर रूखा हो गया है, बेजान हो गया है, आपके हेयर में नई जान देगा। इसी तरीके से जितना मुझे जरूरत होगी उतना मैं मेथी का जो पाउडर है उसको मैं छान लूंगी। छानने के बाद आगे का प्रोसेस मैं आप लोग को बताती हूँ। वीडियो मिस मत करिएगा आप लोग, नहीं पूरी जानकारी आप लोग को नहीं मिल पाएगी। तो जितना मुझे मेथी का पाउडर की जरूरत था, एक चम्मच है भर के, उतना मैं छान ली हूँ। बाकी को साइड में रख दूंगी, जब मुझे यूज करना होगा तो फिर से मैं यूज कर लूंगी। इस तरीके से आप भी पाउडर बना करके रख सकते हैं, कंटेनर में रख देंगे, जब आपको यूज करना होगा तो यूज कर लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ सरसों का तेल। आपको जो तेल पसंद हो आप यूज कर सकते हैं। मुझे सरसों का तेल अच्छा लगता है, हेयर फॉल रोकता है और मेरे हेयर पे सूट भी करता है, तो इसलिए मैं सरसों का तेल ले रही हूँ। मैं यहाँ पे चार पांच चम्मच ले ले रही हूँ, जितना मुझे आवश्यकता है। मेरा हेयर लॉन्ग है तो इसलिए मैं ज्यादा सरसों का तेल का यूज कर रही हूँ। पाँच छह चम्मच आप लोग देख सकते हैं कि पाँच छह चम्मच भर के है।
अच्छे से स्पून की सहायता से आपको मिला लेना है। मिलाने के बाद इसे आपको दो घंटा के लिए रख देना है साइड में, ठीक है। अब इसे रखना क्यों है, जब आप लोग इसे रख देंगे तो जो मेथी का पाउडर है और सरसों का तेल आपस में मिक्स हो जाएगा, तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपके हेयर पे आएगा। दो घंटा हो गया है, उसको साइड में रख दी थी, लेकिन अब दो घंटा के बाद मैं इसे अपने हेयर पे लगाऊंगी। तो हेयर पे लगाने से पहले आप, आपको एक पतीला ले लेना है, पतीला में गर्म पानी ले लेना है। इस तेल को आपको हल्का गुनगुना करना है। तो चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ कि इसे लगाना कैसे है। सबसे पहले आपको अपने बालों में कंघी कर लेनी है। कंघी करके कोई भी हेयर पैक लगाते हैं तो जो आपका हेयर है ज्यादा उलझेगा नहीं, टूटेगा नहीं। जो हेयर टॉनिक था उसे मैं अपने बालों में लगाकर आप लोग को दिखाती हूँ। सबसे पहले आपको अपने बालों को पार्टीशन कर लेना है। इस तरीके से मसाज करते हुए लगाएंगे तो आपको हेयर फॉल की भी समस्या खत्म होगा, डैंड्रफ की समस्या खत्म होगा। जो आपका हेयर रूखा हो गया है, बेजान हो गया है, उसमें भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक बार इस टॉनिक को आप लोग जरूर लगाइएगा। इस हेयर टॉनिक को जब आप फर्स्ट बार अप्लाई करेंगे तभी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फर्स्ट अप्लाई में ही आपका हेयर फॉल की समस्या कम हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि एक बार यूज करेंगे तो हेयर फॉल रुक जाएगा। इसे आपको हफ्ते में दो तीन बार यूज करना है। अगर आपको बहुत ज्यादा हेयर फॉल हो रहा है तो आप इसे हफ्ते में दो से तीन बार यूज करिए। दो तीन बार यूज करेंगे तो आपका हेयर फॉल बिल्कुल रुक जाएगा, हेयर फॉल नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आप एक बार यूज करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा, इसे आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। हेयर के लेंथ में लगाना जरूरी है, क्योंकि यहाँ का जो लेंथ का हेयर होता है बहुत ज्यादा रूखा हो जाता है। तो इस तरीके से जब इसे मसाज करेंगे रूखा नहीं होगा, वहाँ का हेयर हमेशा सिल्की बना रहेगा। अगर आपके बाल में सफेद बाल दिखना शुरू हो गया है तो आप इसे जरूर लगाइए। सभी को पता है कि जो मेथी होता है बाल को काला करता है। सरसों का तेल भी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो जब मेथी और सरसों का तेल मिल जाएगा तो आप सोच सकते हैं कि आपके बाल में कितना कमाल करेगा। तो पूरे बाल में लगाकर मैं जूड़ा बना ली हूँ, आप लोग देख सकते हैं। अगर आपके पास टाइम हो तो इस टॉनिक को लगाकर तीन से चार घंटा के लिए छोड़ दीजिए। ना टाइम हो तो दो घंटा भी आप छोड़ सकते हैं, क्योंकि दो घंटा में भी काफी अच्छा रिजल्ट आपको देगा। लेकिन एक बार के यूज करने में कोई फर्क आपको नहीं पड़ेगा, इसे आपको टाइम देना पड़ेगा। रेगुलर बेस पे आप जब इसे यूज करेंगे तो, तो आपको गजब का रिजल्ट मिलेगा। हूँ, अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरे चैनल पर पावरफुल वीडियो आपको देखने को मिलता है। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।